दोस्तों इस वीडियो में हम जिस शेर के बारे में बात करने वाले हैं आज इस शेर को हमने हमारे प्राइज एक्षिन स्टोक्स के अंदर भी इंक्लूड किया था जी हाँ मैं बात कर रहा हूँ NMDC Limited के बारे में जो कि इनके अगर बिजनस की बात करें तो NMDC Limited का बिजनस Mining and Minerals का बिजनस है और आज आज आपको इस शेर के अंदर लगबग 2% के करीबन की तेजी देखने को मिली है और 117 रुपे का ये शेर आने वाले टाइम में आपको Multi-Wigger Shares बनते वे देखने को मिल सकता है क्योंकि इसके पीछे के कुछ रिजन मैं आज आज आपके साथ शेर करने वाला हूँ NMDC Limited का अगर आप चार्ट को Analysis भी करेंगी तो NMDC चार्ट के अंदर आज आपको काफी अच्छे बुलिश मुमेंट देखने को मिले है और सबसे बड़ी बात इसके 117 रुपे के Strong Resistance को आज इसने वापिस Achieve कर लिया है अब बात करें NMDC के Market Capitalization की तो NMDC का Market Capitalization 95,937 करोड रुपे का है ये एक Mid Cap Company है और इसकी Performance की बात करें तो काफी अच्छी Performance यहाँ पर आपको NMDC की तरफ से देखने को मिल रही है कि हमारी Government भी यहाँ पर Mining के Business को लेकर बहुत ज़्यादा Positive Steps उरुठा रही है जिसका Benefit NMDC के अंदर भी आपको देखने को मिल रहा है NMDC के अगर हम पीछले एक महिने की Performance की बात करें तो बहुत बढ़िया Performance यहाँ पर निकल कर आ रही है NMDC ने पीछले एक महिने में अपने Investors को लगबख साड़े 22% के Returns बना कर दिये है उसी के सामने अगर Nifty 50 की बात करें तो Nifty 50 ने सिर्फ 0.28% के Returns यहाँ पर बना कर दिये है अगर NMDC के हम यहाँ पर 52 Week के High की बात करें तो NMDC ने अपने 52 Week के High को सिर्फ कुछ दिन पिले ही यहाँ पर अच्यू किया था अभी यह अपने 52 Week के High से लगबख 0.5% नीचे Trade कर रहा है लेकिन उमीदे है के बहुत जल्दी आपको नए 52 Week के High देखने को इसके अंदर मिल सकते हैं अगर Momentum की बात करें तो NMDC के अंदर अभी भी आपको Bullish Momentum देखने को मिल रहे हैं चाहिए Short Term की बात करें, Medium Term की बात करें या फिर Long Term की यदि आज आपने Price Action Stocks के अंदर NMDC को देखकर अगर उसके अंदर Investment किया है तो कुछ Levels में आपके साथ Share करना चाहूँगा इन Levels का आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है पहला Resistance आपको 170 रुपे 28 पिसे का लेकर चलना है जो कि आज की दिन ही आपको अच्छी होते हुए देखने को मिल गया है दूसरा Resistance 113 रुपे 22 पिसे का लेकर चलना है और तीसरा Resistance 118 रुपे 23 पिसे का लेकर चलना है यहाँ से आपको जो Stop Loss लेकर चलना है उनका भी बहुत ज़्यादा ध्यान रखना है ताकि आप अपने Risk को को यहाँ पर Manage कर पाए पहला Stop Loss आपको 162 रुपे 33 पिसे का लेकर चलना है दूसरा Stop Loss आपको 177 रुपे 32 पिसे का लेकर चलना है और तीसरा Stop Loss आपको 154 रुपे 38 पिसे का लेकर चलना है अगर NMDC के हम Price Performance की बात करें तो NMDC की Price Performance भी काफी अच्छी यहाँ से निकल कर आ रही है बहुत ज़्यादा Consistency इस Shares के अंदर आपको देखने को मिलती है ज़्यादा Corrections आपको इस Shares के अंदर देखने को नहीं मिलते है तो ये Shares उन Investors के लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर Benefit हो सकता है जिनको यहाँ पर ज़्यादा Risk लेना पसंद नहीं है NMDC ने पिछले एक सब्ता में अपने Investors को लगबग 10% का Return बना कर दिया है पिछले एक महिने में तो 25% का Return बना कर दिया है पिछले तीन महिने में 46% का Return Year on Year basis 48% का Return पिछले एक साल में 132% का Return और इसा नहीं है कि सिर्फ COVID के Impact के कारण यहाँ पर इसके अंदर आपको इतने अच्छे Returns देखने को मिल रहे है इस Share ने याने कि NMDC ने अपने Investors को पिछले तीन साल में 41% के Return बना कर दिये है अगर Volume को भी Analysis करें तो आज NAC और BAC के अंदर NMDC की 2 करोड क्वांटिटी ट्रेड हुई है जो कल के Compare में कम यहाँ पर देखने को मिल रही है लेकिन उसके बावजूट Delirable Base काम आज काफी अच्छा आपको NMDC के अंदर देखने को मिला है उसमें 91% इस Share को Buy की Call लिकल कर आ रही है और 2% Hold की Call लिकल कर आ रही है यानि कि अगर आपने NMDC के अंदर Investment कर रखा है तो Definitely मैं आपको कहना चाहूँगा कि यहाँ पर 2-3 Trading Session तक आप इंतिजार कर सकते हैं काफी अच्छे Returns आपको यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं Financial Numbers को भी एक बार के लिए यहाँ पर Analysis कर लेते हैं तो NMDC के यहाँ पर Financial Numbers मैंने आपके सामने Open कर रखे हैं जिसमें सबसे बिले अगर Revenue को यहाँ पर Compare करें तो Quarter on Quarter Basis पर तो Revenue के अंदर आपको काफी Growth देखने को मिल रही है लेकिन उसी के साथ में Year on Year Basis पर भी अगर आप यहाँ पर Revenue को चेक करेंगे तो Year on Year Basis पर भी Revenue के अंदर आपको काफी Growth देखने को मिल रही है अब बात करें Company के Net Profit की तो company ने यहाँ पर जो net profit declare किया है December के quarter में 2,108 करोड रुपे का वो पिछले quarter के compare में काफी ज़्यादा है पिछले quarter में company ने 722 करोड रुपे का net profit declare किया था जो कि बढ़कर 208 करोड रुपे का हो गया है पिछले साल से अगर compare करें तो पिछले साल company ने 1345 करोड रुपे का net profit declare किया था जो कि अब बढ़कर 208 करोड रुपे का हो गया है EPS की भी अगर बात करें तो definitely यहाँ पर net profit इतना increase वाए तो EPS यानि कि earning per shares के अंदर तो increment देखना स्वबाइक सी बात है तो यदि आप EPS भी अगर आप देखेंगे तो year on year basis पर EPS के अंदर भी आपको लगबख 3% की तीजी देखने को मिल रही है और अगर quarter on quarter basis पर भी अगर आप देखेंगे तो लगबख 5% की तीजी आपको EPS के अंदर भी देखने को मिल रही है अब बात कर लेते हैं share holdings patents के बारे में तो यहाँ पर share holdings patents जो मार्च के quarter में निकल कर आई है जिसमें promoters ने अपनी holdings को यहाँ पर decrease करा है promoters की holding जो की 69.65% थी उन्होंने घटा कर 68.29% यहाँ पर continue करी है mutual fund की अगर बात करें तो mutual fund ने अपनी holdings को यहाँ पर increase करा है जो की 4.12% से बढ़ कर 4.18% तक यहाँ पर बढ़ा दी गई है mutual fund scheme के अगर numbers की बात करें तो mutual fund scheme के numbers के अंदर भी काफी improvement आपको देखने को मिल रहा है इसी के साथ में foreign investors ने भी अपनी holdings को यहाँ पर increase करा है तो यदि आप NMDC के अंदर investment करना चाते हैं तो definitely यह आपको काफी अच्छे returns यहाँ से बना कर दे सकता है चलिए दोस्तों उमीद है आपको वीडियो और update पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो इसे like और share करना न भूले चेनल को subscribe कर ले और साथ ही साथ टेलिग्राम चेनल को भी join करना बिलकुल न भूले टेलिग्राम चेनल के link description box में मिल जाएगी वहाँ से आप टेलिग्राम चेनल को join कर सकते हैं